News 18 इंडिया के पास ED चार्शीट की कॉपी भी है उस चार्शीट में शराब घोटाले में साउथ कनेक्शन का भी बाकाइदा जिक्र है के कविता केजरिवाल से एक साथ पूसकाज करना चाहती है इंफोस्मेंट डारेक्ट रेट प्रवर्तरनी देशाल है तो बड़ी खबर आपको दे दें News 18 के पास ED की चार्शीट की वो कॉपी है इस चार्शीट में शराब घोटाले में का जो साउथ कनेक्शन है यानि दक्षिन भारत से उसका जो कनेक्शन है उसका बाकाइदा जिक्र है इसमें के कविता केजरिवाल को एक साथ पूछताच करना चाहती है इंफोस्मेंट डारेक्ट रेट और दस दिन की रिमांड आठ से दस दिन की रिमांड मांगेगी राउजे वेनिव कोर्ट में आज दो पहर दो बजे पेश किया जाना है और वहां मैक्सिमम रिमांड की जो है वो कहा जाएगा एडी की तरफ से और फिर अगर ऐसा होता है तो फिर के कविता और साथ ही साथ अरविंद केजरिवाल को एक दूसरे के आमने सामने बिठा कर उनसे पूछ स्टाच की जाएगी यानि साथ कनेक्शन इसका क्या है 100 करोड रूपे जो दिये गए थे के कविता की तरफ से बाकाईदा उसके बारे में भी पूछ स्टाच की जाएगी तो यह एहम जानकारी हम आपको दे रहें यूज 18 के पास बाकाईदा वो जो चाशीर की कॉपी है उसमें किन-किन बातों का जिक्र है शराब घोटाले का जो साउथ कनेक्शन है उसका इसमें बाकाईदा जिक्र है और अब इस पूरे दस्तावेजों के साथ अब के कविता और अर्विन के जिरिवार इन दोनों को ए संजीब खना की बेंच में जाए पिर अभीशेक मनु सिंग्वी की तरफ से कहा गया कि आप हमें वापस बेज देंगे लेकिन अभी फिलाल सीजाय के सामने ही हैं अभीशेक मनु सिंग्वी जावेद मंसूरी मेरे सायोगी इस वक्त मौझूद है आमानी पार्टी के दफ्त प्रोटेस्ट कर रहे हैं आम आदमी पार्टी दफ्तर के बाहर अब धीरे धीरे यहां पर जुटना शुरू हो गए हैं जो आमानी पार्टी के कारेकरते हैं बड़े प्रोटेस्ट का कॉल दिया गया था अरिविंदी के जिवाल के समर्थन में आम आदमी पार्टी ने कि अब यहां मुझे जो बस दिखाई दे रही है दिल्ली पुलिस की वो बसिस भी पहुचना शुरू हो गई है क्या डिटेंड करने की कारवाई को अंजाम दिया जाएगा या अभी एहतियातन रखा गया है या और इंतिजार किया जाएगा फिलाल पुलिस की अपनी पूरी तयारी है चाहे वोटर कैनन हो बिल्कुल पूरी फिलाल प्रिजर्शन करने से रोका नहीं जा रहा है फुलिस के दौरा लेकिन आप देख रहे हैं धीरे धीरे जो आम आदमी पार्टी के कारे करता है वो जो आम आदमी पार्टी का जो दफ्तर है उसके बाहर जमा होने शु कि कॉपी है इस चाशीट में जो शराब घोटाला है उसका जो साउत कनेक्शन है दक्षिन भारत का जो कनेक्शन है इस शराब घोटाले से जुड़ा हूँआ उसका बाकाइदा זिक्र है और अब एसे में के कविता और अर्विन केजरिवाल दोनों को एक साथ बिठाकर पू राउजे वेन्यू कोट में, पीमेले कोट में, हमारे सहयोगी आनन्द तिवारी, ओपी तिवारी मौजूद है एडी दफ्तर के बाहर, ये न्यूज 18 के हाथ वो चाशीट की कॉपी है, जिसमें साउथ कनेक्शन का जिक्र है, क्या उसके बारे में और जानकारी आपके पास आ आरोबारी हैं, इन लोगों ने मिलके जो है इस आपकारी नीती में लाव उठाया और जो केक अभीता है, वो इसको लीट कर रही थी, ओपी तिवारी में साथे, साउथ लावी में सो करोण रूपी की किक बेक की बात, जो है वो चाशीट में सामने आई है, बकादा डाइग जिराम के साथ बताया गया कि किसका किस से कनेक्शन था, ये एक बड़ा अधार है, ये भी अर्विन केजरिवाल की घटारी का और इसी को लेके भी पूस्ताट की जा रही है, बिल्कुल मैं आपको बता दूँ कि अर्विन केजरिवाल के इस इस मामले में इन्फोर्च्में और किन किन लोगों को रिश्वत दी गई, उसमें साथिया का नाम और दूसरे लोगों के नाम पर भी आरोफ है कि उन्होंने भी पैसे लिए, लेकिन अर्विन केजरिवाल का नाम डारेक्टर दौर पर कहीं नहीं था, लेकिन जो इस मामले में अर्विन केजरिवाल की भू पूस्ताच वाया है of कोड से उस रिमांड के षिया जीवाल सो मनी-टल की पूस्ताच करने की कोशिश की जाएगी वह मनी ट्रेल अगर ये इसनों पड़ी मुजीबन में फस्तने आए थे कि बिलकुल जैसा ओपी बता रहे कि रृष्य विकरांत यदर वं ये तीनों जजों की जो बेंच है वो इस मामले को सुनेगी Chief Justice of India ने उनकी बेंच में जाने को कहा है अब अभिशेक मनु सिंग्वी उनकी कोट में जाएंगे वहाँ पर मंशन करेंगे इस मामले को जस्सित संजीव खना, जस्समा पर सुन्दरेश और जस्स बेला त्रिवेद इन तीनों की कोर्ट में अब ये मैंशनिंग की जाएगी हालंकि एक और चीज में बताओं कि के कविता उसके उनके मामला भी यहाँ पर अभी आया था जसी संजीव खन्ना की कोर्ट में तो उन्होंने कहा कि नियम सब के लिए एक होने चाहिए उनको भी कोई रिलीफ अभी तक नहीं मिला है उनकी सुनवाई चल रही है तो बहुत ही मुश्किल दिखाई दे रहा है कि कोई रिलीफ कोट से मिला है विकराद यही बड़ा सवाल मैं आपसे जाना चाहरा था आप कोट की बीट काफी समय से कवर करते हैं तो ऐसे में जब निचली अदालते अपना फैसला सुनाती है तो बहुत कम उमीद होती है कि सुप्रीम कोट कोई अलग राय दे दिखें पंगा जी समामले में क्योंकि निचली जो कोट का अभी कोई फैसला आया निए इसले रिट क्योंकि इस मामले में फाइल की गई और यह रिट जो कल जो हाई कोट में इंटरिम प्रोटक्शन के लिए दाखिल की गई थी उसको चुनोती नहीं दी गई एक नई रिट की गई है जिसमें ग्रफतारी को चैलेंज किया गया है और ग्रफतारी को जब आप चैलेंज करते हैं तो कॉंसिट्यूशनल कोट के पास आप चैलेंज करने का अधिकार होता है आग तोर पर क्या होता है कि कई वकील सीधा सुप्रीम कोट पहुंच जाते हैं पहेंगे ही ये साफ है कि ये गिराफ्तारी सम्विधानिक तरीके से हुई है कानूनी तरीके से हुई है एक सम्मन नहीं नौनो दसदस सम्मन मिल गए लेकिन वो बहाना वाजी कर रहे थे वो अधालत में एक नहीं दो वार चले गए लेकिन फिर भी कोई रिलीफ उनको मिला न यह था आपको इंक्वारी फेस करनी चाहिए समन फेस करना चाहिए नहीं किया जब पूरे साक्ष थे एडी के पास तो उन्होंने गिरफतार किया है और जब गिरफतार किया तो इतना हंगामा क्यों बढ़पा है लेकिन वो लोग कह रहे हैं कि अर्विंद केजरीवाल एक सोच है और सोच को आप कैत करके नहीं होता है वह कई राज में आप अजयता चैर जाता है उन्होंने गलत तो नहीं का है यहीं इंडिया अगेंस्ट करप्शन कांदूलन चला कर आए लोकपाल की बात करके आए कितनी बातें कहते थे आज उन्हीं के बयान सब लोग फिर से सुन रहे हैं और खुद पर वो बयान लागू नहीं कर रहे हैं तो अब उनको पद पे रहने का कोई अधिकार नहीं है इंक्वारी फेस करें और उनसे सवाल जवाब हुआ है बिना साक्ष के तो इडी गरिफतार नहीं करती है लेकर रहूल गांदी कह रहे हैं कि आप लोगों ने लोगतंत्र की हत्या कर दिया शर्मसार हो गया देश लग रहा है लग रहूल गांदी के जबान पे एक बत चड़ गया है जैसे टीशिट उनके साथ चिपक गया है वैसे लोगतंत्र की हत्या और लोगतंत्र खत्रे में है ये भी चिपक गया है उनके आप पिछले पचास बयान निकाल ले हर किसी में वो लोकतंतर है नहीं लोकतंतर मर गया लोकतंतर की हत्या हो गई लगता है कि उनकी सुई वहीं अटक गई है उनको ये लगता है कि एक बार तो उनको याद होना चाहिए न यहीं अरविंद केजरिवाल उनके मंत्रियों के खिलाफ पानी पीपी कर जो बोलते थे वो सब पुराने बयान राहूल गांदी जी को देखना चाहिए यतेंद और मैं चाहँगा शाहनवाज जी से जरा पूचे आतिशी ने अभी प्रेस कांफरिंस की थी उन्होंने ये कहा कि वो जो है एक विचार है अरविंद केजरिवाल प्रेड़ना है एक अरविंद केजरिवाल को अगर अरेस्ट करोगे तो हजारों अरविंद किये शेहनवाजी और उसने काय की केजरिवाल प्रेडना च्र्ड करोण को कार्य कर दर्श करंदा को क्याइब तो हजार हो लाखों केजरिवाल सामनी आधेंगे अगा यह तो ढायलोग जका है कि सोच है प्रेड़ना है तो अभिमान है अभिमान है ये सब तो बोलेंगे लेकिन भरस्टाचार के बारे में एक शब्द कोई नहीं कह रहा ये नहीं कह रहा कि नहीं जी इस राप का स्कैम हुआ नहीं अभी जतने लोग उनके इस स्कैम में जेल के अंदर बंध हैं उनको ये कोट गए वहाँ कोई रिलीफ नहीं था तो गिरफतारी तो होनी थी क्योंकि ये ये देंदर स्पीच बड़ी ख़बर आ रहे है सुप्रीम कोट से जरा सुप्रीम कोट जाना होगा मुझे